आज हम जो बैग बनाएँगे इसमें ये कपड़ा हम यूज़ करेंगे। ये जो कट पीस में कपड़े मिलते हैं उसमें से हमने ये पीस कपड़ा लिया है। ये हमने दो पीसेस कटिंग किए हैं और इसके पीछे हम ये कैनवास जोड़ेंगे। ये मैंने एक कैनवास का वीडियो बनाया था अलग अलग प्रकार के कैनवास। तो उसमें बहुत ऐसे कमेंट्स थे कि कैनवास कैसे जोड़ते हैं, ये भी बताओ। इसके लिए आज मैं इसके पीछे ये प्रेस करके जोड़कर आपको बता दूँगी। ये कैनवास की हार्ड साइड है और ये स्टिकी है और ये एकदम सॉफ्ट है। तो ये जो हार्ड साइड है ये हम ऐसे रखेंगे और ये जो फैब्रिक की बैक साइड है वो हमें इसके ऊपर रखना है। ये सीधी साइड है, ये उल्टी साइड है, ये हम इसके ऊपर रखेंगे ऐसे और इसके ऊपर हम प्रेस करेंगे ऐसे और ये हमने, हम ऐसे इसके ऊपर प्रेस करेंगे। देखो ऐसे हमने इसके ऊपर प्रेस किया, ये हम साइड में रखते हैं। तो देखो ये इसको स्टिक हो गया, आप देख सकते हैं। इसके बाद हम ये एक्स्ट्रा कैनवास इसे कट करेंगे तो ये कैनवास वेस्ट भी नहीं होगा। ऐसे हमने ये दोनों पीस के पीछे ये कैनवास अटैच किया है तो ये फैब्रिक ऐसे एकदम सॉफ्ट जैसा दिखेगा। इसके बाद हम हमने बेल्ट के लिए ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं। यहाँ हमने चार इंच बाय पंद्रह इंच के ये दो पीसेस लिए हैं। इसके अंदर आप बेल्ट भी डाल सकते हैं या कैनवास से आप प्रेस भी कर सकते हैं। यहाँ हमने ये नॉन ओवन की स्ट्रिप ली है, ये हम इसके अंदर ऐसे रखेंगे और दोनों साइड से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ एक सिलाई करेंगे और यहाँ एक सिलाई करेंगे। ऐसे हमें ये दोनों बेल्ट बनाए, बनाने हैं। ऐसे ये बारह इंच बाय चौदह इंच के दो पीसेस हमने लिए हैं। इसके ऊपर सेंटर का मार्क करेंगे। ये चौदह इंच की साइड है, यहाँ हम सेंटर का मार्क करेंगे और सेंटर से हमें दोनों साइड दो दो इंच का मार्क करना है, दो इंच एक साइड में और दो इंच एक साइड में। और ये बेल्ट हम ऐसे जोड़ेंगे मार्किंग के बाहर, ऐसे ही ये दूसरा बेल्ट इसके ऊपर जोड़ेंगे। ये दोनों बेल्ट जोड़ने के बाद हम यहाँ, ये हमने ऊपर की साइड में बेल्ट जॉइन किया, यहाँ हम two and half inches mark करेंगे।
ऐसे ही यहाँ पर हम two and half inches mark करेंगे और ऐसे ही हमें यहाँ करना है और यहाँ करना है और ये मार्किंग के ऊपर हम कटिंग करेंगे। ऐसे हमने ये corners two and half inches mark measurement लेके कटिंग किए हैं। इसके बाद हमने ये अस्तर के लिए पीस लिया है। ये फैब्रिक है जिसके हम ड्रेस वगैरह बनाते हैं। तो इसके ऊपर भी हम नीचे की साइड में टू एंड हाफ़ इंचज़ का मार्क करेंगे, लेकिन इसकी हाइट साढ़े बारह इंच है। ये साढ़े बारह इंच है और ये चौदह इंच है। चौदह इंच बाय साढ़े बारह इंच इसके हमने ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए हैं अस्तर के लिए। और इसके ऊपर भी हम यहाँ कॉर्नर पर टू एंड हाफ़ इंचज़ का मार्क करेंगे ऐसे और कटिंग करेंगे। ऐसे ही हमें इसके ऊपर कटिंग करना है और ये चौदह इंच की साइड है। ऐसे हमने ये दोनों अस्तर के ऊपर भी ये कॉर्नर पर कटिंग किया है। इसके बाद ये पीस हम लेंगे, इसके ऊपर ये हमें ऐसे रखेंगे। ये सीधी साइड और ये सीधी साइड हम इसके ऊपर रखेंगे, सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये साइड इसके ऊपर हमें रखना है और सिलाई करेंगे। देखो ये हमने सिलाई की है। ये सिलाई होने के बाद हम ये सीधी साइड और ये सीधी साइड हम इसे एक के ऊपर एक रखेंगे इसे, और इसके ऊपर हमें पहले पिन से जोड़ना है। इसे पिन से जोड़ने के बाद देखिए यहाँ सिलाई है, तो यहाँ से नीचे अस्तर की साइड में आधा इंच हम छोड़ेंगे, हाफ इंचेस आधा इंच हम छोड़ेंगे ऐसे, और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और यहाँ से हम यहाँ तक सिलाई करेंगे। वैसे एक साइड में हमें ये साइड सिलाई करना है, यहाँ हम इतनी स्पेस छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक करेंगे और ये साइड हम सिलाई करेंगे। ये ऐसे हमें हमने अस्तर की साइड में इतने आधा इंच जितनी स्पेस छोड़ी है दोनों साइड में, यहाँ और यहाँ हमने इतनी इतनी स्पेस छोड़ी है। इसके बाद हम ये कॉर्नर्स जोड़ेंगे। ऐसे हमें चार, चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई करना है। इसके बाद हम ये हमने चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई की है। इसके बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे ऐसे सीधी साइड करने के बाद ये साइड हम बंद करेंगे। ऐसे अंदर की साइड में हमें फोल्ड करना है और यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। इसके बाद ये अस्तर अंदर की साइड में करेंगे और ये हमें आधा इंच ऐसे ऊपर की साइड में रखना है। ये हमने इसमें ऐसे स्पेस रखी थी, ये आप देख सकते हैं। इतनी हम ये ऊपर की साइड में ये अस्तर का पीस रखेंगे ऐसे ऐसे आधा इंच, और हम यहाँ टॉप स्टिच करेंगे। ये ऐसे हम रखेंगे और यहाँ टॉप स्टिच करेंगे और बेल्ट हमें ऊपर की साइड में रखना है। ये जो ओपन स्पेस है आधे इंच की, उतना हम ये ऊपर की साइड में रखकर यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। देखो ये हमने इसे टॉप स्टिच किया है ऐसे। इसके बाद ये जो अस्तर के लिए हमने फैब्रिक लिया था, इसकी ही हम इसे क्रॉस स्ट्रिप कट करेंगे। देख सकते हैं ऐसे हमने क्रॉस में लिया है और ये हमें वन इंच की स्ट्रिप कट करना है, वन इंच इसकी। ऐसे हम इतना वन इंच जितना फैब्रिक लेंगे और थर्टी इंचज़ की एक स्ट्रिप कट करेंगे। ऐसे हमें दो स्ट्रिप कटिंग करना है। ऐसे हमने ये स्ट्रिप कटिंग की। इसके बाद ये हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पाव इंच जितनी स्पेस हम छोड़ेंगे और यहाँ हम सिलाई करेंगे। ये आप देख सकते हैं ये हमने सिलाई की है इतनी ऐसे। और ये सिलाई होने के बाद ये हम नीडल में थ्रेड डालेंगे। ये आप डबल थ्रेड करके भी डाल सकते हैं और इसको हम यहाँ से नॉट करेंगे। लॉक किया। इसके बाद यहाँ, यहाँ हमने ये इसे अंदर डाल के यहाँ हम फिर से लॉक करेंगे ऐसे। और ये नीडल की पीछे की साइड हम ये इसके ये गैप में ऐसे अंदर डालेंगे ऐसे। इसे हमें यहाँ से बाहर निकालना है। ये हमने दूसरी साइड से ऐसे बाहर निकाला।
इसके बाद यहाँ से हमें ये साइड जो हमने ये वाइट कलर का आपका, आपको थ्रेड दिख रहा है, ये हमें ऐसे धीरे धीरे करके इसके अंदर डालना है, जहाँ से हमने, जहाँ हमने नीडल डाली है, इसके अंदर हमें डालना है। इसके लिए हमें पहले इसको कहीं पर ऐसे बांधना पड़ेगा, ऐसे। ये एक साइड में थोड़ा सा अंदर जाएगा तो आप ऐसे खींचेंगे तो ये ऐसे फटाफट ये बाहर आ सकता है। और ये नॉर्मली ब्लाउज़ बनाते हैं, उसकी जो डोरी बनाते हैं, उसमें ये ये डोरी ऐसे बनाते हैं। ये हम किसी को बाँध कर ऐसे खींचेंगे तो ये अपने आप बाहर आएगी दूसरी साइड से। इसे ये बाहर आएगा तो ये ऐसे डोरी बनेगी। ऐसे हमने थर्टी इंचेस की दो डोरियाँ ये बनाई है। इसके बाद हम ये फैब्रिक के चार इंच बाय साढ़े चार चार इंच या साढ़े चार इंचेस के दो दो, चार, आठ पीसेस हम लेंगे। इसको हमें ऐसे फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ से हम फोल्ड करेंगे ऐसे। और ये फोल्ड करने के बाद हमें ऐसे हमने फोल्ड किया। इसके बाद आप यहाँ कोई भी राउंड आपके पास चीज़ रहेगी वो भी आप ले सकते हैं। ये दो इंच का हमने मार्क किया। इसके बाद यहाँ हमने दो इंच का मार्क किया। ये दो इंच हमें ये कॉर्नर के ऊपर रखना है ऐसे। और यहाँ हमने दो इंच का मार्क किया और ये हमने ऐसे राउंड बनाया। देखिए, इसके बाद यहाँ से हम कटिंग करेंगे जैसे हमने मार्क किया। तो ये दो राउंड बनेंगे। ऐसे ही हमें ये बनाना है। ऐसे हम आठ पीसेस लेंगे। इसके बाद ये दोनों सीधी साइड हम एक के ऊपर एक रखेंगे और यहाँ से हम सिलाई करेंगे। इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे। ऐसे हमने सिलाई की है, इतनी स्पेस हमने छोड़ी है। इसके बाद हम ऐसे छोटे-छोटे ऐसे कट करेंगे क्योंकि ये राउंड शेप है ऐसे। और इसके बाद हम यहाँ से सीधी साइड करेंगे।
ये सीधी साइड करने के बाद हम ऐसे ऐसे रखेंगे और पूरे राउंड में हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने ये चारों पीसेस बनाए हैं। इसके बाद हम ये दोनों डोरियाँ लेंगे। एक में हमने ये पिन डाला है, एक हम साइड में रखते हैं। इसके बाद यहाँ जो हमने गैप रखी थी, इसके अंदर से हम ये डोरी डालेंगे और ऐसे ही हमें यहाँ से फिर से यहाँ से हमें बाहर निकालना है। देखिए यहाँ से हमने डाली थी, यहाँ से ही हम इसे बाहर निकालेंगे ऐसे। इसके बाद ये दूसरी डोरी हम यहाँ से डालेंगे, ऐसे यहाँ से ही हमें बाहर निकालना है। देखो यहाँ से डाल के हमने यहाँ से ही बाहर निकाला। इसके बाद हम इसको भी ऐसे नॉट करके रखते हैं, जैसे हमने इसको नॉट करके रखा है। ये हम ऐसे दो नॉट करके रखते हैं। इसके बाद हम ये चार में से एक पीस हम लेंगे, ऐसे हमें फोल्ड करना है। इसे हम फोल्ड करेंगे और यहाँ हम एक छोटा सा कट करेंगे। एकदम छोटा सा हमने कट किया है। ये कट करने के बाद सिलाई करने से पहले हम इसके ऊपर इसे मार्क करेंगे। इसे हमें लाइन ड्रॉ करना है ऐसे। इसके बाद ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ मार्क करेंगे। यहाँ पर भी हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद ये दोनों को हमें ऐसे साथ में रखना है, ऐसे ये मार्क और ये मार्क यहाँ मार्क करेंगे और इसके ऊपर भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे। और ये दोनों के बीच में भी हमें ऐसे ही लाइन ड्रॉ करना है। और ये मार्किंग होने के बाद हम इसमें से एक डोरी लेंगे, इसके अंदर डालेंगे ऐसे। और इसके बाद हम ये यहाँ से इसके ऊपर यहाँ तक सिलाई करेंगे। ये देखिए ऐसे हमने सिलाई की। इसके बाद हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हमें सिलाई करना है। इसके बाद ऐसे क्रॉस में करेंगे, इसके ऊपर सिलाई करेंगे। जैसे जैसे हमने मार्क किया है उसके ऊपर हमें ऐसे सिलाई करना है। ऐसे हमने ऐसे ऐसे सिलाई की थी जो जो हमने मार्क किया था। देखो ऐसे दिखेगा। ये ये होने के बाद, सिलाई होने के बाद हम ऐसे करेंगे तो इतना सुंदर सा एक फ्लावर बनेगा। देखो आप देख सकते हैं ये लटकन जैसा आप घर पर बना सकते हैं, सुंदर सा बना है। और ऐसे ही हम ये बाकी के बनाएंगे। देखिए ऐसे हमने ये चारों फ्लावर बनाए हैं। एकदम सुंदर सा लटकन जैसा हुआ है जो हम हमने घर पर बनाया है। ऐसे आप बड़ी बैग भी बना सकते हैं।